वेटिंग पीरियड्स तीन टाइप के होते हैं अगर आपने एक नई हेल्थ इंशॉरेंस पॉलिसी ली है तो एक्सिडेंट्स के लिए तो आप पहले दिन से कवर हो जाते हैं बट बाकी बीमारियों की कवरेज तीस दिन बाद से शुरू होती है दूसरा वेटिंग पीरियड है स्पेसिफाइड एल्मेंट वेटिंग पीरियड जिसमें कैटरैक्ट और नी रिप्लेस्मेंट जैसे ट्रीटमेंट्स को दो साल बाद से कवर किया जाता है आपके पॉलिसी डॉकुमेंट्स में ये लिस्ट क्लिरली मेंशन है तीसरा वेटिंग पीरियड है प्री एग्जिस्टिंग डिजीज वेटिंग पीरियड फॉर एक्जामपल अगर पॉलिसी लेते वक्त आपको पहले से ही हाईपर्टेंशन या हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो इसके related claims एक से चार साल के बाद से cover होते है और हाँ अगर आपने अपनी policy किसी एक insurance company से दूसरे में port कराई है तो आपके previous waiting periods को भी count किया जाता है तो insured रही है, बेफिकर रही है